आज हम बात करते हैं पहला जो टॉपिक है दोस्तों, that is Greater Tipraland. ठीक है, ये Greater Tipraland क्या है? अभी दोस्तों जंतर मंतर के ऊपर ना एक धरना चल रहा था, जो मोस्टली हमारे जो न्यूज चैनल्स थे या जो हमारे बड़े-बड़े न्यूज़पेपर्स थे उन्होंने कवर किया ही नहीं, इतना डिटेल में उसको कवर नहीं किया। और ये जो मुद्दा है दोस्तों अभी इंडियन एक्सप्रेस के अंदर में आया है। इंडियन एक्सप्रेस का जो एक्सप्लेन्ड सेक्शन होता है वहां के वहां पर इस मुद्दे को डिस्कस किया है। ये मुद्दा है क्या, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। ये एक अलग स्टेटहुड की डिमांड है, एक अलग राज्य की डिमांड कर रहे हैं। ठीक है, जब राज्य की डिमांड की बात आती है दोस्तों तो आपके दिमाग में सवाल आता है, सर नॉर्थ ईस्ट के अंदर में तो बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां पर वो सेपरेट राज्य की बात करते हैं। जैसे मैं नागालैंड की बात कर लूं तो they are demanding for the separate Nagaland. ठीक है, वो कह रहे हैं अलग नागाज के लिए। मेघालय में, असम में भी बात करें तो बोडो के लिए they are demanding the Bodo lands. ठीक है, तो भारत के अलग-अलग क्षेत्र के अंदर में अलग-अलग जो है प्रावधानों के ऊपर में आपका जो अलग-अलग स्टेट्स की जो मांग है वो आपका चलती रहती है। ठीक है, तो स्टेट कैसे बनते हैं ये हम इस टॉपिक में बात करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की इसके बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे दोस्तों जो स्टेट्स जो है, ये जो डिमांड हो रही है Tripraland की, इसकी हिस्ट्री क्या है, है ना, इसकी बात करेंगे। मैं बात करूंगा दोस्तों आपका कि सरकार ने अभी तक क्या कदम उठाए हैं इसको रिजॉल्व करने के लिए। सारे मुद्दे इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहां से जो लाइमलाइट में मुद्दा आता है दोस्तों, ये तो ठीक है करंट न्यूज है, करंट अफेयर मान लो, ठीक है, या आप करंट अफेयर से इसको ज्यादा भी रख सकते हो, नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड इशू है, बट ये किस एस्पेक्ट को कवर कर रहा है आपका, तो ये आपका एक एस्पेक्ट है दोस्तों जिसको कवर कर रहा है, जिसको जो हमारा पॉलिटी के अंदर में आता है, पेपर जीएस पेपर 2 के अंदर आता है, चाहे प्री में हो चाहे मेंस, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, प्री के लिए इंपॉर्टेंट कैसे हो जाएगा कि सर कौन सा स्टेट, कौन से प्रोविजन है संविधान के अंदर में जिससे अलग राज्यों का निर्माण किया जाता है। ठीक है, यानी कि article number 2 and article number 3। So GS जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 1 है वो इसमें इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात दोस्तों, हमें जो है एक हिस्टोरिकल एनालिसिस देखने को मिलता है कि भारत के अंदर में राज्यों का जो डिवीजन हमने किया है, आज भारत में इतने सारे स्टेट्स हैं, इतनी यूनियन टेरिटरीज हैं, तो आपको क्या लगता है दोस्तों व्हाट इज द क्राइटेरिया, ठीक है, ऑफ दिस डिवीजन, हमने ये डिवाइड कैसे किया है, इसके ऊपर अलग-अलग कमीशंस बने हैं, उन कमीशंस की क्या रिपोर्ट आई। तो जनरली अगर हम बात करें तो हमने अपने देश को अलग-अलग राज्यों में बेसिकली ऑन द बेस, हमने किसके डिवाइड, किसके ऊपर डिवाइड किया है, भाषा के आधार पर। जनरली अगर हम बात करें भाषा के ऊपर, ठीक है, और एथनिसिटी के ऊपर में हमने जनरली डिवीजन जो है वो किया है भारत के अंदर। ठीक है सर, किन किन और आधारों पे आप डिवीजन कर सकते थे, तो हम अगर चाहें तो आपका भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर डिवीजन कर सकते थे हम, ठीक है, हम चाहें तो जो आपका एथनिसिटी है उसको और ज्यादा अगर हम बात करें तो ट्राइब्स के आधार पर भी हम कुछ डिवीजन जो है इंडिया के अंदर कर सकते हैं।
सर स्टेट्स का डिवीजन क्यों होता है ये बताइए। देखो देखो जब कोई बड़ा, जैसे यूपी था, यूपी बहुत बड़ा स्टेट था, उसमें डिमांड भी है, आज भी इवन डिमांड है उसके अंदर में कि कुछ और चीजें बनाई जाए, बट हम देखते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस क्या है। भाई शासन करने में ऐसे तो पूरे भारत को हम स्टेट में बांटते ही ना, अकेले जो है केंद्र सरकार चलाती, बट इससे एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत दिक्कत होती। तो हम चाहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन को सुचारू रूप से चलाया जाए, है ना। अब देखो अलग अलग राज्य हैं तो हर राज्य की सरकार है, हर राज्य का अलग अलग सरकार है, उसका एक अलग स्ट्रक्चर है, उसको अलग अलग राज्यों राज्य को डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया है, हर डिस्ट्रिक्ट का एक अलग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है। तो इस आधार पर आप देख सकते हो दोस्तों, जितने राज्य ज्यादा है उतनी ही एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट ज्यादा है। तो इससे एडमिनिस्ट्रेशन में क्या होती है दोस्तों, थोड़ी आसानी होती है। एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन के अंदर में जो प्रॉब्लम्स हमें बड़े राज्य में फेस करनी पड़ती है वो हमें छोटे राज्यों के अंदर में फेस नहीं होती, और वो सारी प्रॉब्लम्स हमारी यहां से क्या हो जाती है, दूर हो जाती है। अब जो Greater Tipraland है इसके मुद्दे पे आते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि Greater Tipraland जो है दोस्तों, ये त्रिपुरा के कुछ जो है लोग हैं, बेसिकली 19 ट्राइबल जो है ये जनजातियां हैं, 19 जनजातियां हैं, दे आर डिमांडिंग कि उनको एक सेपरेट स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए, एक सेपरेट स्टेट उनके लिए बना दिया जाए। एक ऑटोनोमस रीजन है जिसको कुछ लेजिस्लेटिव पावर भी दी है सरकार ने, ऑलरेडी एक इनिशिएटिव लिया हुआ है इस मुद्दे को सॉर्ट आउट करने के लिए। बट ये कह रहे हैं कि हमें यार इन 19 जातियों को, जनजातियों को मिला के आप अलग से एक स्टेट काव कर दो, एक अलग से स्टेट बना दो, ठीक है। त्रिपुरा की आज हम बात करें तो त्रिपुरा के अंदर है ये, ठीक है। लेकिन आज इनके साथ एक प्रॉब्लम है, त्रिपुरा के अंदर में ये जो त्रिपुरी जो ट्राइब्स हैं, they are in the minority. ये माइनॉरिटी, जब हमारी देश आजाद हुआ था दोस्तों उस समय ये बहुमत में थे, 60% से ज्यादा जो थे ये कुछ ट्राइब्स थी जो मैं बता रहा हूं, 19 जनजातियां थी, ये त्रिपुरा के अंदर में रहती थी। बट आज मैं 2011 के सेंसस की बात करूं तो इनकी जनसंख्या केवल 36% तक सिमट के रह गई है। सर बाकी कौन आ गए? बाकी आ गए दोस्तों यहां से जो आपका ईस्ट पाकिस्तान से जो माइग्रेशन हुआ था, जब वॉर हुआ था, युद्ध हुआ था, तो ईस्ट पाकिस्तान के लोग यहां माइग्रेट कर गए जो आज बांग्लादेश है। तो यहां से इस पूरे स्टेट की डेमोग्राफी चेंज हो गई है, ठीक है। तो वो बंगाली लोग जो है, क्योंकि त्रिपुरा बॉर्डर लगता है बांग्लादेश से, है ना, तो वो माइग्रेट करके इधर आ गए और उसकी वजह से स्टेट की पूरी डेमोग्राफी चेंज हो गई है, है ना। अब बाहर से लोग आएंगे दोस्तों तो ऑब्वियस बात है कंपटीशन बढ़ता है रिसोर्सेज के लिए, है ना, लैंड्स जो होती हैं उसका बंटवारा होता है, तो बहुत सारी दिक्कतें उसके अंदर में आती हैं। तो इस ईस्ट पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश से जो बंगाली लोग गए हैं त्रिपुरा के अंदर, तो पूरी डेमोग्राफी बदल गई है, है ना। पहले क्या था, पहले जो त्रिपुरा के जनजातीय लोग थे ये मेजॉरिटी में थे, बहुमत में थे, तो इनको कोई दिक्कत नहीं थी। अब क्या हो गया दोस्तों, ये माइनॉरिटी में आ गए हैं, तो एक प्रॉब्लम है, ठीक है, एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी है कि हद है यार, हमारे घर के अंदर में हम ही क्या आ गए हैं, माइनॉरिटी में आ गए, अल्पसंख्यक में आ गए हैं, पहली बात। दूसरा क्या है दोस्तों, देखो जब भी इस प्रकार से कोई माइग्रेशन होता है तो उससे स्टेट के रिसोर्सेज पे दबाव पड़ता है, ठीक है। असम में क्या मुद्दा है एनआरसी वेनआरसी का, यही मुद्दा है कि भैया ये लोग आएंगे और यहां पर क्या होगा दोस्तों, यहां पर हमारे रिसोर्स पे दबाव पड़ेगा। रोहिंग्यास को हम क्यों वापस भेजना चाह रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी भारत की जनसंख्या इतनी है भैया, हम कहां से इनको अकोमोडेट करेंगे। Same issue goes with the Bangladesh, ठीक है, बांग्लादेश भी यही कह रहा है। तो क्या कह रहा हूं मैं दोस्तों, जब भी ये होता है तो कॉम्पिटिशन बढ़ जाता है दोस्तों रिसोर्सेज के लिए, और वो एक बड़ी प्रॉब्लम है। तीसरे पॉइंट पर आता हूं दोस्तों, क्यों ये एक बड़ी समस्या है दोस्तों, इससे एथनिक क्लैशेस बहुत ज्यादा होने लगते हैं। जैसे अब त्रिपुरा के अंदर में रहते हैं कौन दोस्तों, वहां के ट्राइबल लोग। अब ये इनका कल्चर बंगाली है, इनका ट्रेडिशन अलग है, ठीक है, तो एक पूरा एक मतलब ये कॉन्ट्राडिक्टरी सिस्टम हो गया और इससे बहुत सारे एथनिक वायलेंस जो हैं वो भी यहां पर हो सकते हैं। तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों, now these the people of Tripura, some two major political party, they are demanding कि हमें एक सेपरेट Tripraland चाहिए भैया, ठीक है, हमारे जो ट्राइबल एरिया इनको मिलाओ और हमें एक Tripraland जो है अलग से बना दो, ठीक है। और एक बड़ी मुद्दा है, ठीक है, बड़ा मुद्दा है, ये पहले भी था, ये पहले भी था। 2023 के अंदर में अभी त्रिपुरा में इलेक्शन होने वाले हैं, तो अचानक से मुद्दा दोबारा इलेक्शन पे आपको पता है ऐसी चीजें तूल पकड़ती हैं। पिछले बार भी इलेक्शन में यही मुद्दा था, तो वहां की एक पार्टी थी, ठीक है, जो आज बीजेपी के साथ में मिलके वहां पे सरकार बना रखी है उसने। तो जब वो पार्टी जो थी उस समय पिछली बार उसका भी यही डिमांड था, एजेंडा यही था कि Tripraland, Tripraland. देखो हर राज्य की एक पॉलिटिक्स का एक मेजर एजेंडा होता है। यहां पर त्रिपुरा के अंदर में एक एजेंडा है जिसको हम बोल रहे हैं Tripraland, ठीक है। सो Tripraland जो है ये एक एजेंडा है यहां की पॉलिटिक्स के अंदर में, जो पार्टी इसको उठाएगी दोस्तों वो जीत जाएगी। पिछली बार भी एक पार्टी ने इस मुद्दे को उठाया था, वो इलेक्शन जीत गई थी, ठीक है, लेकिन बाद में वो बीजेपी के साथ मिल गई, तो बीजेपी के साथ मिल गई तो उन्होंने जो अपना अलग Tripraland की जो डिमांड थी इसको सप्रेस कर दिया, है ना। लेकिन अब जो है दूसरी पार्टी है एक, अब वो दूसरी पार्टी जो है तिपरा पार्टी, वहां के कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क जो वो रहे थे, राजा के बेटे थे कुछ, ठीक है, तो वो इस डिमांड को उठा रहे हैं। अब उसकी वजह से अब उनकी पार्टी क्या कर रही है दोस्तों, ग्रोथ, ये इलेक्शन आ रहा है तो एजेंडा एकदम से सरफेस पे आ गया है, ठीक है, एजेंडा एकदम से बड़ा हो गया है। तो मुझे लगा कि चलो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो ये बात मेरी आपको समझ में आई या नहीं आई दोस्तों? देखो इसमें डिस्कस करने की क्या बात है, पहला तो इस मुद्दे का जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया कि पहले आजादी जब हुई थी, जब ये स्टेट हमारे साथ जुड़ा था, ठीक है, जब हम ये स्टेट बना था उस समय यहां पर त्रिपुरा के जो जनजातीय लोग थे वो आपका मेजोरिटी में थे, बहुमत में थे। बट जैसे ही ये ईस्ट पाकिस्तान से पलायन होता है तो दे बिकम्स माइनॉरिटी, एक पूरा डेमोग्राफिक चेंज आ जाता है उसमें, ठीक है। अब उससे बहुत सारी दिक्कत होती है, मैंने बताया, एक तो कंपटीशन फॉर द रिसोर्सेस, फिर मैंने बताया एथनिक क्लासेस, ठीक है, और उसके बाद में मैंने बताया एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी, ठीक है, ये तीन चीजें थी।
अब इमीडिएट कॉज क्या है? इमीडिएट कॉज मैंने बताया इलेक्शन आ रहा है, ठीक है, तो that is the immediate cause, ठीक है, इमीडिएट कॉज यही है भैया, इलेक्शन आ रहा है इसमें, ठीक है। उसके बाद हमने बात की दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रावधान है स्टेट्स के लिए बनाने के लिए, तो आर्टिकल 2 और आर्टिकल नंबर 3 जो है इसके माध्यम से हम बताएंगे किस प्रकार से पार्लियामेंट एक अलग स्टेट का कर सकती है, एक अलग स्टेट जो है बना सकती है। इसके बारे में भी हम आर्टिकल नंबर 2 और आर्टिकल नंबर 3 से बात यहां पर करेंगे। तो ये हमारा पूरा मुद्दा रहेगा टॉपिक के अंदर में डिस्कस करने का। अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हैं दोस्तों तो फटाफट से आप मुझे बताइए कि सर हम आपकी बात समझ पा रहे हैं। एंड मैं चाहूंगा गाइज कि आप वीडियो को लाइक और शेयर जो है जरूर करते रहें, ठीक है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहें please, it's my humble request to all of you. सारे बच्चे एक बार इसको लाइक और शेयर जरूर करेंगे, ठीक है, सभी एक बार लाइक कर, लाइक करो वीडियो को और शेयर कर दो। चलिए अब मैं आता हूं, ये कहानी मेरी समझ में आ गई आप सभी को? हाँ ठीक है, ओके की रिपोर्ट है, कहानी समझ में आ गई। तो अब आइए दोस्तों थोड़ा सा कंटेंट देख लेते हैं, है ना। वैसे तो टॉपिक अब समझ ही गए सर, अब ये आप लाइन बाय लाइन, भाई वो जरूरी होता है, ठीक है। वो जरूरी क्यों होता है दोस्तों? वो जरूरी इसलिए होता है क्योंकि आपको पढ़ना होता है। अब सबसे पहली बात तो सर ये इंपॉर्टेंट कहाँ है, ठीक है, Greater Tipraland आप बोल रहे हो, वेयर it comes, ठीक है, इन द जीएस पेपर ये कहां आएगा तो सर जीएस पेपर 2 एंड 3 के अंदर आता है। 2 एंड थ्री, 3 के अंदर क्या इंटरनल सिक्योरिटी है ना 3 के अंदर, और आपको पता है कि जो ना, ये नॉर्थ ईस्ट के अंदर में ये जो इशू है, अगर आपने इसको रिजॉल्व नहीं किया तो क्या होगी, इससे इंसर्जेंसी बढ़ जाएगी, है ना। अगर आपने इस मुद्दे को सोल्व नहीं किया तो एक मिलिशिया ग्रुप बढ़ जाएगा और फिर वो क्या करेगा, सरकार के खिलाफ जो है अनऑथोराइज्ड एक्टिविटी में वो पार्टिसिपेट करेगा अपनी डिमांड को मनवाने के लिए ना। तो ये इंटरनल सिक्योरिटी का भी मुद्दा है। साथ साथ में पेपर 2 इसीलिए दोस्तों क्योंकि इसमें हमने बात करनी है किसकी, कैसे स्टेट बनते हैं। तो basically Indian polity, centre state relation, government policies and interventions and north east insurgency, ये मुद्दे हैं जो इस टॉपिक के अंदर में क्या होते हैं, कवर होते हैं, ठीक है। सो इसको मैं डिस्कस करूंगा। तो क्या कहते हैं, पहले एक प्री का सवाल देख ले, चलो पहले एक प्री का क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, प्री का क्वेश्चन देख लेते हैं, देन मैं आपको थोड़ा समय देता हूं, उसके बाद में हम आते हैं वापस इसको दोबारा से डिस्कस करने में। पहले सवाल देखिएगा क्या है। For the purpose of creating a new state in India, ठीक है, क्या कह रहा है समझिएगा बात को ध्यान से, क्या कहना चाहता है कवि, इसमें क्या कहना चाहता है, ठीक है, कवि कौन है यहाँ पे, कवि है Sumit Rathi सर, ठीक है, बताइए कवि क्या कहना चाह रहा है। For the purpose of creating a new state in India and amendments to the constitution of India must be passed by. मैं बोल रहा हूं कि जब आपको एक नया स्टेट बनाना है तो उसके लिए आपको संशोधन करना पड़ेगा, है ना। अब ये जो संशोधन है ये कैसे पास होना चाहिए, मतलब पार्लियामेंट में बहुमत कैसा चाहिए, पार्लियामेंट में मेजॉरिटी कैसी चाहिए इसको। पहला, two third majority of the member of both the house of the parliament presented in voting, पहली बात। दूसरा, Two third member of the both the houses, दोनों सदस्य सदन से दो तिहाई मेंबर होने चाहिए जो प्रेजेंट हैं और वोट कर रहे हैं। बस हमें टोटल मेंबर से मतलब नहीं है, बस हमें उनसे मतलब है जो उपस्थित हैं और वोट कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा, two third majority of the member of both the house of the parliament and ratification by not less than two third of the majority of the state, ठीक है। दूसरा, a simple majority of the parliament and ratification by not less than half of the state. कह रहा है पार्लियामेंट की सिंपल मेजॉरिटी और जितने हमारे यहां राज्य है सबके half, a simple majority by the parliament. और तीसरा कह रहा है, चौथा कह रहा है कि सिंपल मेजॉरिटी चाहिए बस पार्लियामेंट की, बाकी सब बकवास है, सिंपल मेजॉरिटी खास है, आप सिंपल मेजॉरिटी दे दो काम चल जाएगा। तो आपको ये बताना है प्यारे बच्चों, इसके अंदर में कौन सी बात आपको सही लग रही है, फटाफट बताएंगे सारे के सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में। फटाफट कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर में बताओ, ठीक है, कौन सा जवाब इसका आपको सही लग रहा है, ठीक है, फटाफट बताएंगे। ओके की रिपोर्ट करके यहां पर कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं आता है तो कोई बात नहीं दोस्तों, हम इसको डिस्कस करेंगे अभी, टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, tension not, chill, take a chill pill. बताओ फटाफट से, बी डी बी डी, ऐसे ही कुछ कुछ करने लग जाते हो तुम। बी बहुत बढ़िया, बी वाले जब बच्चों को मैं इनाम दूंगा, बी वाले बच्चों को मैं एक इनाम दूंगा। <clears throat> चलिए, हिंदी में ये था, ठीक है, हिंदी में क्या था, ये था, वैसे सवाल जो है इसका डी है, आपको सिर्फ संसद में एक साधारण बहुमत चाहिए बस, ठीक है। आपको यार पता ही नहीं है, पॉलिटी भी कमजोर लेके बैठे हो तुम तो, ठीक है। सवाल क्या है इसका दोस्तों, डी, जवाब क्या है इसका डी। चलिए अब इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं, पहले पूरा मुद्दा डिस्कस कराता हूं मैं आपको पहले, ठीक है, तब उसके बाद आगे बढ़ते हैं। सो कॉन्टेक्स्ट क्या है दोस्तों, Greater Tipraland, बहुत सारे ट्राइबल आउटफिट है त्रिपुरा के, ये आपस में जुड़ गए and they are demanding for their separate indigenous state. अभी जंतर मंतर पे धरना दे रहे हैं, नवंबर 30 से लेकर दिसंबर 1 इनका धरना चला था। और they are demanding the what they are demanding, they are demanding that the separate state, इनको अलग राज्य चाहिए भैया, ठीक है। सो त्रिपुरा के कई आदिवासी संगठनों ने 30 नवंबर से 1 दिसंबर को जंतर मंतर पर धरना देकर क्षेत्र में स्वदेशी समुदायों के लिए एक अलग राज्य की मांग की है, ठीक है, भी अलग राज्य की मांग आगे बढ़ाओ। कुछ पॉलिटिकल पार्टी भी है जिन्होंने इस बात को समर्थन दिया, जैसे आम आदमी पार्टी, उसके बाद में शिवसेना, तो कुछ कुछ पार्टी ने इनका समर्थन भी दिया कि ठीक है हम इस बात को आगे रखेंगे। Among the political party that have came together for the cause, अभी ये कौन सी मुद्दा है, देखो कोई भी ऐसी पॉलिटिकल प्रोटेस्ट होती है ना तो इसके पीछे कुछ ना कुछ पॉलिटिकल पार्टी होती है, अलग राज्य बनेगा, ठीक है, तो अलग राज्य बनेगा तो जो पॉलिटिकल पार्टी इसके लिए आगे बात रखेगी तो उसके चांसेस ज्यादा होते हैं कि फिर उस स्टेट में उसकी सरकार बने। मान लो अलग स्टेट बनेगा तो इसका अलग चीफ मिनिस्टर, अलग सरकार, तो ऐसे कई पॉलिटिकल इंटरेस्ट, वेस्टेड इंटरेस्ट भी होते हैं, पर्सनल इंटरेस्ट, कि अगर मैं लीडर हूं इसका, ठीक है, मैं इसके लीडर के रूप में आगे आता हूं तो हो सकता है कि नया स्टेट बनेगा तो मेरे चांसेस हैं कि मैं सीएम उसमें मैं भी बन जाऊं, है ना, तो ये होता है। तो ऐसे दो पॉलिटिकल पार्टी है जो इसको क्या कर रही है, आगे बढ़ा रही है। एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसका नाम है आपका तिपरा मोथा, यानी कि आपका Tipra indigenous progressive regional alliance, ये तिपरा फुल फॉर्म है उसकी। और एक है I I P F T, indigenous people front of Tripura. अभी इसकी सरकार है त्रिपुरा में, बीजेपी के साथ मिलकर इन्होंने अपनी सरकार बनाई हुई है गठबंधन में। तो ये दोनों पार्टी जो हैं, अब इन्होंने हाथ मिलाया है, वैसे दोनों विपक्ष के दल हैं, बट इन्होंने हाथ मिलाया है और दोनों आ गए हैं जंतर मंतर पर। एंड दे आर डिमांडिंग कि सरकार जो इनकी बात सुने, पार्लियामेंट में इस मुद्दे को उठाया जाए और जल्द से जल्द Tripraland जो है, जो इंडिजिनस ट्राइबल कम्युनिटी है, उनके लिए एक अलग से क्षेत्र बनाया जाए। What is their main demand? Why, what they are demanding? As I told you, they are demanding a Tipra land. ठीक है, Tripraland मतलब फॉर द ट्राइबल कम्युनिटी, जो वहां के लोग हैं, इंडिजिनस लोग हैं, इनके लिए एक अलग से राज्य की जो है मांग कर रहे हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर में कि हमें एक अलग से राज्य दो, त्रिपुरा में से एक अलग से Tripraland हमें काट के दो। They want center to carve out a separate state under Article 2 and 3 of the Constitution, कि संविधान के 2 और 3 आर्टिकल का उपयोग करो और हमें एक अलग राज्य जो है वो बना के दो। How did they demand, uh, how did uh, the demand originate? Sir इसकी मांग की उत्पत्ति कैसे होती है, ठीक है। तो पहले मैं आपको बताऊंगा थोड़ी हिस्ट्री इनके बारे में, ठीक है। मैं हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा, थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि आज ये जो सिनेरियो है, आज ये they are demanding the separate state, तो पहले तो ऐसा नहीं था। सो आज अचानक से इनको कैसे अलग राज्य की बात मतलब सूझी है कि आज हमें अलग राज्य ले लेते हैं, ठीक है। तो बताता हूं मैं। त्रिपुरा जो है ना, was a kingdom ruled by the Manikya dynasty from late thirteenth century until the signing of instrument of accession with the Indian government in 1947। देखो त्रिपुरा जो है ना, 13वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी जब तक हमें आजादी मिली थी तब तक अगर हम बात करें तो यहां पर माणिक्य वंश जो है उनका शासन रहा है। किनका? माणिक्य वंश का शासन रहा है। अब ये डिमांड आई कैसे, जिसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया था, डिमांड ऐसे आई सर क्योंकि बहुत सारे बंगाली लोग जो है ना वो इधर पलायन कर गए और इस स्टेट की पूरी डेमोग्राफी बदल गई। पहले इस स्टेट के अंदर में जो यहाँ के इंडिजिनस ट्राइब थी, तीन जातियां हैं उसमें मुख्य, उनकी जनसंख्या लगभग लगभग 60 से 70% के आसपास थी। बट जब से बंगाली लोग यहाँ गए हैं दोस्तों, तो ये लोग माइनॉरिटी में आ गए हैं, अल्पसंख्यक हो गए हैं। कौन? ये लोग, और वो बहुमत में आ गए हैं। तो ये एक बड़ा मुद्दा है। The demand stems from the anxiety of the indigenous community in connection with the change in the demography of the state. Demography का मतलब है जनसंख्या का वितरण बदल गया। पहले यहां के ट्राइबल लोगों की जनसंख्या ज्यादा थी और आज यहां पर इन बंगाली लोगों की जनसंख्या क्या है, ज्यादा है। दे आर इन मेजॉरिटी. तो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, इसके अंदर में पूरा जनसांख्यिकी बदलाव हुआ है और इस जनसांख्यिकी बदलाव के अंदर में क्या हुआ है, जो यहां के स्वदेशी समुदाय है ना दोस्तों, उनको चिंता हो रही है। क्यों? क्योंकि अब यहां पर बंगाली स्पीकिंग लोग आ गए हैं, ठीक है।
आगे बढ़ रहे हैं। It happens due to the displacement of Bengalis from the erstwhile East Pakistan between 1947 to 1971। 1947 से लेकर 1971 के बीच में पलायन होता है। कहां से दोस्तों? आज जो बांग्लादेश है वहां से पलायन होता है, और क्योंकि त्रिपुरा इसके साथ बॉर्डर शेयर करता है तो वो लोग त्रिपुरा के अंदर आ जाते हैं, और उसी से ये जनसांख्यिकी बदलाव जो है यहां पे हमें देखने को मिलता है। मैंने बताया था पहले इनकी जनसंख्या कितनी थी त्रिपुरा के इंडिजिनस लोगों की, 63.77%, but now they reduce to minority only 31.8880% है। अब केवल 31% थी, सोचो कहां इतनी और कहां इतनी। अब इनको यार एक, एक सेंस ऑफ मतलब इंफीरियरिटी, इनसिक्योरिटी आती है कि पहले हम बहुमत में थे यार, आज देखो इनकी जनसंख्या कुछ है ही नहीं। तो अब अगर हम बात करेंगे तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो किनका बड़ा है इनका, भाई बंगाली लोग जो है उनकी बहुमत रहेगा, उनकी सरकार जो है इससे बनेगी, है ना। तो ये एक मुद्दा है दोस्तों, ये एक दिक्कत है। In the intervening decades ethnic conflict, अब ऐसा होगा दूसरे एरिया के लोग जाएंगे तो क्या होगा भाई, जो ट्राइबल लोग हैं इनके धर्म जाति इनके साथ छेड़छाड़ होगी थोड़ा बहुत कल्चर के साथ में, तो उसी से होंगे दोस्तों हमारे ethnic conflict and insurgency grappled the state which shares a nearly 860 kilometre long boundary with Bangladesh. 860 kilometre boundary Bangladesh के साथ में शेयर करता है, और इन सब चीजों से दोस्तों इसमें क्या होने लग गया भाई, इन सब चीजों से यहां पे होने लग गया आपका क्या, व्हाट, इन सबसे क्या होने लग गया दोस्तों, इन सबसे यहां पे एथनिक जो है क्लैश होने लगे। The joint forum has also pointed out that indigenous people have not been reduced to minority, but also been dislodged from the land reserved for them by the penultimate king of the Manikya densities, Bir Bikram Kishore Debbarman. ये क्या बोल रहे हैं मैं आपको बता देता हूं। ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेमोग्राफी चेंज हुई है, डेमोग्राफी तो चेंज हुई है, और जो जमीन हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए छोड़ के गए थे ना, अब वो जमीन भी इनको दी जा रही है, हमारे से वो जमीन भी जा रही है, है ना। अब ये दिक्कत है यार। अब ऑब्वियस सी बात है यार, दूसरे लोग आएंगे तो जमीन भी बटेगी, रिसोर्सेज तो बटेंगे, तो रिसोर्स का दबाव है, पूरा इकोनॉमी पे दबाव पड़ेगा, तो ये यहां पर आपको समझना पड़ेगा। ये बात आपको समझ में आ रही है बात की नहीं आ रही गाइज? समझ में आ रही है दोस्तों ये बात आपको? एक बार समझ में आ रही है तो ओके की रिपोर्ट लिख दो कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। एक बार वीडियो जो है उसको लाइक भी कर दो सारे के सारे बच्चे। समझ में आ रही है कमेंट बॉक्स में ओके की रिपोर्ट लिखेंगे और वीडियो को एक बार लाइक भी कर देंगे। अब बात करते हैं sir what is the immediate cause. अब सर ये तो बहुत पुराने टाइम से है ऐसा, आज तो ऐसा अचानक से हुआ नहीं, तो आज इनको जंतर मंतर का रास्ता अचानक से कैसे पता चल गया? दोस्तों कोई भी चीज अचानक से नहीं होती, आज ही जंतर मंतर पे आए हैं और इसका रीजन क्या है दोस्तों जंतर मंतर पे आने का भी, ठीक है। अभी इमीडिएट रीजन क्या है, असेंबली पोल। त्रिपुरा में भी चुनाव होने वाले हैं 2023 के अंदर में, ये एक बड़ा मुद्दा है। दूसरा बड़ा मुद्दा क्या है, पहले मैंने बताया था सरकार किसकी थी, I F, I P F T, ठीक है, indigenous people front of Tripura.
पहले इनकी भी डिमांड यही थी, मेन डिमांड कि हम Tripraland बनाएंगे, Tripraland बनाएंगे, है ना, इनका चुनाव में एजेंडा यही था। अब ये लोग जीत गए, अब जीत गए, ठीक है, अब सरकार इन्होंने बना ली बीजेपी के साथ मिलके। अब बीजेपी सेंटर में भी है तो इनकी वजह से इनकी जो वो जो अलग स्टेटहुड की डिमांड थी उसको दबा दिया गया, इन्होंने भी अपनी बात को उठाया नहीं फिर, ठीक है। अब ये तो उठा नहीं रहे, अब ये चुनाव इसी मुद्दे पे जीते थे। अब एक दूसरी पार्टी है, ठीक है, त्रिपुरा मोथा, ठीक है, और यहां पर प्रद्योत देबारमन, ये वो वही माणिक्य डायनेस्टी के जो है, ठीक है, वो इन्हीं के सपुत्र है, ठीक है, तो वहीं से चले आ रहे हैं। अब ये लोग जो है ना, ये पॉलिटिक ये पॉलिटिक्स में एकदम उभरे हैं, बाहर आए हैं, उठे हैं, and they are pressing this demand again कि भैया हमें अलग से Tripraland चाहिए, Tripraland चाहिए, Tripraland चाहिए। तो पहले ये पार्टी थी, लेकिन इस बार ये पार्टी उभर रही है और इस पार्टी की भी डिमांड क्या है दोस्तों, Tripraland. हो सकता है ये भी जीत जाए कल को, ये भी सरकार बना ले बीजेपी के साथ या किसी और पार्टी के साथ मिलके, हो सकता है ये भी दोबारा डिमांड को ना रेज करे। तो ये पॉलिटिक्स में होता रहता है, ठीक है। But core of the issue जो है वो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इलेक्शन के चलते और एक अलग दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के उठने की वजह से, एक लीडर के अलग से उठने की वजह से ये डिमांड जो है आपकी बढ़ रही है। अब देखो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि सरकार ने इसके लिए कुछ कदम नहीं उठाया, ठीक है। अगर नागा लोगों की बात हम जब करते हैं ना नागालैंड्स के अंदर में, तो वहां पर भी मुद्दा उठाया, तो सरकार ने वहां पर भी ये डिमांड कई बार उठाई है। गाइज एक बार कमेंट बॉक्स जरूर देखें, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है यहां पे बच्चों आपको शेयर किया है, टेलीग्राम चैनल का नाम शेयर किया है, तो एक बार मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जाके सारे के सारे बच्चे ना उसको ज्वाइन कर लें, शेयर जो है देख ले एक बार, ठीक है, एक बार जाकर उसको देख ले। जिन बच्चों को टेलीग्राम चैनल का नहीं पता, मेरी पीडीएफ वहीं पे मिलती है, तो एक बार जाएं और आप ये टेलीग्राम चैनल जो है यहां से देख सकते हैं। अब सरकार ने क्या किया है सर, इसके लिए गवर्नमेंट ने, सरकार ने पहल की हुई है भाई, सरकार का ऐसा ही बात नहीं है सरकार ने कोई इनिशिएटिव नहीं लिया। Government took the initiative in the form of government ने एक ऑटोनोमस काउंसिल, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाई। देखो मेन दिक्कत क्या है, देखो कुछ लीडर होते हैं जो इस प्रकार की डिमांड करते हैं, ठीक है। अब उनकी कुछ पॉलिटिकल एस्पिरेशन है। अब ये जो माणिक्य किंग ये जो बता रहे हैं प्रद्युत साहब, अब इनकी भी एक पॉलिटिकल एस्पिरेशन है कि ये भी एक नया स्टेट बनेगा तो हो सकता है उसका ये क्या बन जाए, सीएम बन जाए, ठीक है। सरकार कहती है कि ठीक है भैया, तुम्हें दिक्कत क्या है, तुम्हें दिक्कत यही है ना कि भाई तुम, तुम्हें जो है आपकी सरकार में भागीदारी नहीं होगी। सरकार में भागीदारी हम तुम्हें दूसरे तरीके से दिला देते हैं, हम यहाँ पर एक ऑटोनोमस काउंसिल बना देते हैं। संविधान के अंदर में शेड्यूल 5 और 6 जो है talks about the area of scheduled tribe and scheduled caste. So हमने क्या किया, हमने संविधान के अंदर में शेड्यूल 6 का इस्तेमाल किया और हमने इन एरियाज को मिलाते हुए जहां पर ये ट्राइब्स आपकी रहती थी, हमने एक ऑटोनोमस रीजन बना दिया, उसका नाम हमने दे दिया Tripura tribal area autonomous district council, यानी कि TTADC। हमने ये बना दी दोस्तों, और ये हमने 6 शेड्यूल का उपयोग करके बनाई है। हमने कौन से शेड्यूल के अंदर बनाई है, 6 शेड्यूल के अंदर बनाई है। हमने 1985 के अंदर बनाई थी to ensure the development and secure the right and cultural heritage of the tribal communities. Purpose क्या था कि जो हमारे आदिवासी समुदाय हैं उनके अधिकारों की हम रक्षा करें, उनकी सांस्कृतिक विरासत को हम सुरक्षित करें और उनका विकास सुनिश्चित करें।
ये सब सोच के दोस्तों हमने त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्ता जिला परिषद टीटीएडीएस का गठन हमने 1985 के अंदर में कर दिया, ठीक है। हमने सोचा कि चल भाई ठीक है, हमने इस बॉडी को, इस अथॉरिटी को, हमने इस काउंसिल को लेजिस्लेटिव पावर दी, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दी कि भैया आप अपने यहाँ के लिए कानून बना सकते हैं, आप अपने यहाँ के एरिया को जो है गवर्न कर सकते हैं। ये सरकार ने पावर दी। इस काउंसिल के अंदर में 30 मेंबर होते हैं, जिनमें से 28 जो है दे आर इलेक्टेड एंड 2 जो है वो गवर्नर के द्वारा नॉमिनेट किए जाएंगे। आप मेरी बात समझ रहे हैं, ठीक है। और 60 जो है इस <coughs> त्रिपुरा का जो चुनाव होगा अभी असेंबली चुनाव, इसमें कुल मिला के 60 सीट होंगी और इस 60 सीटों के अंदर में से 20 सीट जो है वो हमने शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्व कर दी, ठीक है भाई। 20 सीट हमने रिजर्व ही कर दी कि ठीक है भैया, these seats are reserve for the tribal area, schedule tribe, ठीक है। Greater Tipraland एनविसेज्ड, अब ये जो एरिया है ना जहां पर ये, ये, ये काउंसिल काम कर रही है टीटीएडीसी, ये कह रहे हैं कि इस काउंसिल के सारे एरिया को मिला के एक स्टेट ही बना दो, ठीक है। तो ये कह रहे हैं किसी को Greater Tipraland बनाओ, envisages a situation in which the entire TTADC area will be separate state. ये कह रहे हैं कि जो Greater Tipraland है, ये जो हमारा टीटीएडीसी आपने बनाया है, इसको टीटीएडीसी ना करके इसको एक पूरा स्टेट का दर्जा दे दो, ठीक है, पूरा स्टेट का दर्जा दे दो, हम ये चाहते हैं। अरे काउंसिल बना रखी है, अब तो ऐसे तो फिर सब लोग अलग राज्य मांग लेंगे यार, ठीक है। अब इससे कई सारे मुद्दे उत्पन्न होते हैं। पहली बात, क्या ऐसा करना सही है भाई? जैसे अगर मान के चलो सरकार ने इनको एक अलग स्टेटहुड दे दिया, तो ऐसे कल को फिर से कुछ और राज्य आ जाएंगे, ठीक है, they will demand the same thing. और ऐसे कब तक सरकार इन डिमांड्स को पूरा करेंगी? और क्या ये डिमांड जो है ये हमारे जो है कॉन्स्टिट्यूशन के फेवर में है, सॉरी हमारे देश के फेवर में है, इनसे क्या नुकसान हो सकते हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। वो आपको भी डिस्कस करना है हमारे साथ यहाँ पे मिलके। अब हम बात करते हैं sir, what are the constitutional provision for a separate state. एक अलग राज्य बनाना हो हमें तो उसके लिए संविधान में क्या प्रावधान हमें दिए गए हैं। सो, संविधान के अंदर प्रावधान की बात करता हूं तो बेसिकली इसमें दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3। आर्टिकल 2 क्या कहता है कि पार्लियामेंट में बाय लॉ, कानून बना के, एक कानून बना के हम एक नया राज्य जो है वो स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। और ये नया राज्य जो है ये किन टर्म्स कंडीशन के ऊपर में होगा, जो राज्य को यानी कि भारत देश को अच्छी लगे, ठीक है, यानी कि पार्लियामेंट को ठीक लगे, उन कंडीशन के ऊपर में पार्लियामेंट आर्टिकल 2 के अंदर में दोस्तों क्या बना सकती है, एक नए राज्य का गठन कर सकती है। However the parliament can not establish a new union territory, हम कोई नई यूनियन टेरिटरी नहीं बना सकते पार्लियामेंट बाय कानून पास करके, उसके लिए हमें एक संशोधन करना पड़ता है। However, Parliament cannot establish a new union territory by passing a law that can only be done through a constitutional amendment. कहने का मतलब आप राज्य बना सकते हैं, लेकिन जब आप केंद्र शासित प्रदेश बनाएंगे तो यू नीड एन अमेंडमेंट। जैसे सिक्किम ऐड हुआ था, तो सिक्किम जो है आर्टिकल 2A के अंडर में ऐड हुआ था, ठीक है, तो वो अलग से ऐड हुआ था जब यूनियन टेरिटरी था, बाद में हमने उसको राज्य बनाया। तो यहां पे बात रखोगे कि parliament can not make union territory, ठीक है, बाय द लॉ, कानून पास करके राज्य बन सकता है, यूनियन टेरिटरी नहीं। यूनियन टेरिटरी के लिए you have to amend the constitution, आपको संशोधन करना पड़ेगा।
अब बात करते हैं जैसे स्टेट लाइक सिक्किम, ठीक है, वो पहले क्या था दोस्तों, पहले वो एक यूनियन टेरिटरी था, बाद में वो स्टेट बना है। अब बात करते हैं दोस्तों आर्टिकल नंबर 3 का। आर्टिकल 3 क्या कहता है? It empower the parliament to make the law relating to the formation of new states and alteration of the existing state. Article 3 क्या कहता है? आर्टिकल 3 जो है ये कहता है कि ये पार्लियामेंट को पावर देता है, शक्ति देता है कि वो नया राज्य बना भी सकता है और साथ-साथ में नए राज्य की जो, जो बाउंड्री है, कोई पुराना राज्य उसकी बाउंड्री को ऑल्टरेशन, ऑल्टरेट कर सकता है, ठीक है, छोटा बड़ा कर सकता है, ठीक है। तो ये इसको अधिकार है आर्टिकल 3 के अंदर। तो आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3, मैं कहूंगा संविधान का पार्ट 1 जो है वो आप रिलेटेड सर्च में रखना, ठीक है, मैंने रखा नहीं बट ठीक है, मैं यहां पे लिख देता हूं पार्ट 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, पार्ट 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ये आपको थोड़ा सा देख लेना है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों रिलेटेड सर्च के और, और मुद्दे मैं बता देता हूं, जैसे बहुत सारे ऐसे स्टेट्स की और डिमांड आती रही है नॉर्थ ईस्ट में, तो और कहां कहां पे डिमांड आई है। दूसरा ये बोडोलैंड का मुद्दा क्या है, जैसे ये इसी के अंदर आता है demand for the north east, जैसे बोडोलैंड की बात करते हैं, ग्रेटर नागालिम की बात करते हैं, मेघालय के अंदर में भी ऐसी डिमांड है, गारो खासी जयंतिया जो है वो ट्राइबल एरिया को मिला के वहां पे भी सेम डिमांड है। तो ये डिमांड आम है दोस्तों कहां पर, नॉर्थ ईस्ट में। अब आपको क्या देखना है कि इन डिमांड्स के पीछे की वजह क्या है, क्योंकि इनमें एक कॉमन रीजन है दोस्तों, और वो है इनका ट्राइबल कल्चर, ठीक है। तो एक कॉमन रीजन है ट्राइबल कल्चर, साथ साथ में माइग्रेशन इश्यू। तो ये आपको ध्यान में रखना है और इसको ध्यान में रखते हुए इसको पूरा एनालाइज करना है। मैं तो कह रहा हूं करना, पर आप करोगे कि नहीं करोगे ये आपकी इच्छा है, क्योंकि सांसारिक बातों में आपको ज्यादा जो है लगाव होता है कुछ बच्चों को, ठीक है। ज्यादातर बच्चे जो है इस चैनल पे बहुत अच्छे हैं, ठीक है, वो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, और मैं ये बात लिख के देता हूं, वो बच्चे जरूर एक दिन अपने माँ बाप का नाम रोशन करेंगे, ये बात मैं लिख रहा हूं। बट हाँ, जो समय नहीं हो गया, ये नहीं हो गया, 2 मिनट ऊपर हो गई, पीडीएफ अभी नहीं मिली है, ये नहीं मिला, वो इन लोगों का ऐसा ही चलता <laughs> रहेगा, ठीक है, जिंदगी ऐसे ही गुजरेगी। तो अगर आप सही में एस्पिरेंट है दोस्तों, तो जो मैंने आपको ये बताया ना, ये डायरेक्शन पे काम करना है, क्योंकि यही होता है गाइडेंस। आप कहते हो ना सर गाइडेंस चाहिए, ये गाइडेंस ही दे रहा हूं भाई, ये गाइडेंस दे रहा हूं। और मैं बोल रहा हूं कि ये तो आपका जो, चाहे आपका प्लस वाले स्टूडेंट्स हो चाहे नॉन प्लस हो, this thing is very important for them, ठीक है, ये प्लस वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा ये नागालैंड वाला इशू क्या है, the great Naga issue, what is this, ठीक है। साथ साथ में आपको देखना है दोस्तों यहाँ पे कौन कौन से राज्य हैं जो इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करते हैं और कितनी कितनी बाउंड्री शेयर करते हैं, ये भी देखना है आपको। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक armed force special protection act, AFSPA के ऊपर में बहुत विवाद होता है नॉर्थ ईस्ट के अंदर में, ठीक है। यहां से एक एक्टिविस्ट भी थी जो, जिन्होंने स्पेशली इसके आफ्सपा के ऊपर में जो है विरोध किया, प्रदर्शन किया था। और भारत के संविधान का भाग नंबर 1, ये आप कर लोगे कि नहीं कर लोगे, सारे बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो मुझे। गुड मॉर्निंग सीमा, ये आप कर लोगे ना, ठीक है।
एक देखो मेरे से जितना फोर्सफुली आपको कोई कहता भी नहीं होगा, मैं जितना मैं आपको परस्यू करता हूं ना, मैं आपको दबाव डालता हूं कि पढ़ लो भाई पढ़ लो, इतना कोई करता नहीं क्योंकि किसी कोई मतलब नहीं है। बट आई सीरियसली वांट कि जिन स्टूडेंट्स के लिए मैं काम कर रहा हूं, ठीक है, वो भी अपने लिए काम करें और एक बेहतर भविष्य अपने लिए बनाएं। अब ये हिंदी में बताया तो बात करते हैं उत्तर पूर्व में अलग अलग राज्यों की मांग, जैसे बोडोलैंड की बात हो रही है, ग्रेटर नागालिम की बात, ये नागा मुद्दा क्या है, कौन कौन से देश राज्य हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, कितनी करते हैं, किसके साथ मैक्सिमम वगैरह, और साथ में दोस्तों आफ्सपा और संविधान का भाग एक, ठीक है, संविधान का भाग नंबर एक, ये आपको पढ़ लेना है, ठीक है। अब आते हैं सर प्रीलिम्स में। देखो प्रीलिम्स में क्या पूछ सकते हैं, पहली बात तो ये Tripraland के बारे में पूछ सकते हैं, इसकी हिस्ट्री क्या है, ठीक है, क्या हिस्ट्री है, डेमोग्राफिक चेंजेस क्या आए हैं इसके अंदर में, ठीक है भाई, पहले क्या था अब क्या है, ठीक है, वो आपको याद रखना चाहिए। जैसे मैंने बताया था पहले थर्टी सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास था और अब वो थर्टी वन परसेंट हो गए हैं। आर्टिकल दो और तीन से सवाल पूछा जा सकता है, संविधान के शेड्यूल नंबर पांच और छह से सवाल पूछा जा सकता है। अभी बताया ना मैंने, हमने ऑटोनोमस काउंसिल किसके आधार पे बनाई थी, जिसके अंदर में टोटल तीस सदस्य होते हैं, वो हमने आर्टिकल संविधान के शेड्यूल नंबर छह के हिसाब से बनाई थी, संविधान के छठी अनुसूची के आधार पे बनाई थी। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है फॉर द प्रीलिम्स, ठीक है। तो प्रीलिम्स के लिए चीजें जरूरी हैं, तो you have to study these things, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। इनसे सवाल आपका बन सकता है, जैसे सवाल मैंने यहाँ पे बनाया था ऐसे सवाल बन सकता है। तो ये आर्टिकल नंबर दो और तीन से सवाल था, तो आर्टिकल तीन के अंदर इसमें सही जवाब क्या था दोस्तों हमारा डी। देखो जब भी कोई राज्य बनाना होता है तो बस पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी, साधारण बहुमत से उस प्रस्ताव को पारित करना होता है और वो राज्य बन जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें बहुत ज्यादा कोई झंझट लेने की जरूरत नहीं है कि अलग राज्यों से ये वो फलाने, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये हिंदी में हमारा सवाल हो गया था कि भारत में नए राज्य बनाने के उद्देश्य से भारत के संविधान में एक संशोधन पारित किया जाना चाहिए, तो इसके लिए सिंपल है, संसद के द्वारा साधारण बहुमत भी चलेगा। बात करते हैं मेन स्पेसिफिक। दोस्तों मेन स्पेसिफिक आज बारह बजे क्लास रखी है मैंने, ठीक है। हमारा जो सैटेलाइट इंटरनेट होता है, स्टारलिंक वाली बात जो मैंने की थी, उसके ऊपर एक सवाल जो है मैंने पूछा है आपसे, ठीक है, उसके ऊपर में मैंने क्वेश्चन रखा है, बारह बजे क्लास है, ठीक है। और आज मैं दो से तीन क्लास करने का प्रयास करूंगा, ठीक है, अपनी आंसर राइटिंग की दो से तीन क्लास, क्योंकि काफी टाइम हो गया आंसर राइटिंग की क्लास थोड़ी कम चल रही थी और पीछे के बहुत सारे आंसर हमारे बचे हुए हैं। सो मैं एक दो दिन में अब उसको क्या करूंगा, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूंगा, ठीक है। आज साथ ही साथ मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो नया शेड्यूल है, मतलब जो मैं कराने वाला हूं आगे, वो भी आपको मैं बताऊं। तो गाइज मेन स्पेसिफिक की हम बात कर रहे थे, तो मेन स्पेसिफिक ये मैं डेली आंसर राइटिंग में आपको कराऊंगा, ठीक है। ये आंसर राइटिंग जो है ये मैं आपको कराऊंगा, और ये आंसर राइटिंग कहां पे मैं कराऊंगा आपको दोस्तों, ये आंसर राइटिंग मैं कराऊंगा आपको अनअकैडमी की ऐप के ऊपर में, ठीक है, अनअकैडमी। अच्छा ये कितने बजे है सर आज, ये वैसे कितने बजे है इसका फिक्स टाइम अभी तो है नहीं, बट आगे इसका फिक्स टाइम मैं रख देने वाला हूं, ठीक है, आपको इसका फिक्स टाइम मिल जाएगा। और साथ साथ में इसको जानने के लिए यार आपको मेरा टेलीग्राम चैनल जो है ना, बस इसको फॉलो कर लो, टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लो।
आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ोगे ना, देखो कमेंट बॉक्स में आ रहा है टेल-, टेलीग्राम चैनल का नाम, आप उसको फॉलो कर लो तो आपको मेरा सारा टाइम टेबल, मेरी क्लासेस का टाइम, ठीक है, मेरी पीडीएफ सब आपको मिलती रहेगी। तो बस आपको यहां से जाके फॉलो कर लेना है। So do you think the formation of new state is good for the India in terms of economy of the state? अब आपको सिर्फ इकोनॉमिक्स के हिसाब से बताना है। आप एक नया राज्य बना रहे हो, ठीक है, अब नया राज्य, नया राज्य जो है, क्या आपको लगता है कि वो ठीक है इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी? अब और बात नहीं करनी। अब कई बच्चे कुछ कुछ यहां पे दड़क मारेंगे, मैं स्पेशली बोल रहा हूं कि सवाल के अंदर में क्या है, इकोनॉमी दिया हुआ है, ठीक है, सिर्फ इकोनॉमी, तो आपको इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से ही इसको क्या करना है दोस्तों, डिस्कस करना है। ये बात आपको समझ में आ रही है मेरी बात? ये बात क्लियर है सभी बच्चों को? सद्दाम राशिद गुड मॉर्निंग यार, ये बात क्लियर है आपको? यहां पे कई बच्चे लिख देते हैं, मैं, मैं चेक करता हूं, जैसे हमारे जो प्लस वाले स्टूडेंट्स हैं उनका ग्रुप है, मैं उन पे चेक करता हूं उनके आंसर, वो सारी राम कहानी उसी में लिख देंगे, ठीक है, ये उधर उधर उधर, ठीक है, मतलब वो मत करो। यहां पर देखो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है क्वेश्चन की, ठीक है, you have to write on the economic front, आपको इकोनॉमिक फ्रंट पे इस पे लिखना है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहां पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है 1 साल, 2 साल और 3 साल का, ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।